दोस्तों बीते शुकरवार यानि के 5 माई को सिनीम आगरों में रिलीस हुई थी धा कैरला स्टोरी और फिल्म बॉक्स ओफिस पर पूरी तरह से धूम मचा रहे हैं ओडियंस को ये फिल्म इतनी ज्यादा पसंद आ रहे है कि फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर ताबर तोड करक्शन करके कई बड़ी फिल्मों को पीछे छोड़ दिया है फिल्म में चाहे सलमान खान की हो या फिर शारु खान की या फिर आज्ये देवगन की या फिर अक्षिक कुमार की लेकिन दख कैरला स्टोरी ने ये दिखा दिया है कि अगर रियल स्टोरी पर फिल्म बनती है तो फिल्म चलकर ही रहेगी और यही वज़ा है कि ना कोई फिल्म में सूपर स्टार है लेकिन सिर्फ स्टोरी के चलते ये स्टोरी इतनी ज्यादा पसंद ओर्डियंस को आ रही है कि फिल्म ने बॉक्स आफिस पर तूफान मचा दिया है फिल्म को रिलिस हुए आज स्रीमा अगरों में पूरे तीन दिन कंपलेट हो चुके हैं और इस वीडियो में हम बात करने वारे हैं दक कैरला स्टोरी अपने पहले तीन दिनों में पूरे वर्ल्ड में टोटल कितरी कमाई कर चुकी है फिल्म का अगर बज़ट की बात करें तो अगर साथ इस चेनल को भी सरूर सब्सक्राइब कर लीचीएगा दोस्तों अगर बात करें फिल्म दक केरला स्टोरी की सुदित्तो सैन ने इस फिल्म को डेरेट किया था जिसको प्रिडियूस किया था विपुल अमरुतलाल शाने अदा शर्मा योगिता भानी सौनिया बला सारा कुल मिला के टोटल जो बजट था फिल्म का 28 करोड रुपे का था फिल्म को बॉक्स आफिस पर हिट होने के लिए कम से कम 35 करोड रुपे कमाने थे और सूप पर हिट होने के लिए 50 करोड रुपे से ज्यादा की कमाई करनी थी लेकिन फिल्हाल जिस तरह से बॉक्स अफिस पर परफॉर्म कर रही है दा केरलाई स्टोरी वो वाकई का बिल्ली तारीफ है और फिल्म की कवाई देखने के बाद बॉलिवूट के बड़े दिककच भी हैरान है। जीरो है तो वही फिल्म का पूरे वर्ल्ड में टोटल कलेक्चन 22 करोड 70 लाक रुपे हो चुका था। इस लाक रुपे इंडिया से कर रही है तो वही फिल्म का वर्ल्ड वाइड ग्रास का लक्षान लगबग 42 करोड पे के भी पार जा रहा है और फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट हो चुकी है लेकिन अब आने वाले टाइम में फिल्म जो कमाई करेगी वो सूपर हिट और आल ट इस लाइम ब्लॉक पास्टर होने के लिए करेगी लेकिन दोस्तों आपको कैसे लगए फिल्म कमेंट में से बताईएगा